Hello friends, welcome to the success Kendra. Friends देखिए, आज इस वीडियो में हम लोग bihar police constable की जो भर्ती वर्ष 2023 में 21,391 पदों पर आई हुई है, उसके लिए हम लोग Geography यानी कि भूगोल के Master Video को कवर करेंगे। इस सेशन में आपको लगभग 150 भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न मिल जाएंगे और यह प्रश्न जो है सीएसबीसी जो bihar police constable का एग्जाम कंडक्ट करवाती है उसका फेवरेट क्वेश्चन है। इसी तरह के प्रश्न जो है bihar police के एग्जाम में पूछे जाते हैं Geography के। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है, घंटी का निशान है, इसको ज़रूर दबा लीजिएगा, क्योंकि bihar police की तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से बेहतरीन तरीके से कराई जा रही है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी bihar police से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स प्लीज़ पहले सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त हो जाएगा तो इसे कम से कम एक ग्रुप में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। ये पहला प्रश्न कि कोटोपैक्सी पर्वतीय चोटी किस देश में स्थित है? तो देखिए कोटोपैक्सी जो है यह कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो यह इक्वाडोर में है। Option number C right answer हो। देखिए दूसरा प्रश्न है कि विषुवतीय वर्षा वन को ब्राजील में किस नाम से जाना जाता है? तो फ्रेंड्स इसको जाना जाता है सेलवास के नाम से, ठीक है। पंपास जो है ये कहाँ पर है? तो पंपास जो है फ्रेंड्स ये अर्जेंटीना में है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि निम्नलिखित याम्योत्तर में से कौन सा भारत का मानक याम्योत्तर है? भारत का मानक याम्योत्तर जो है ये आपको पता है कि साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट जो है यह देश, यह जो देशांतर है इसको मानक मध्याह्न रेखा माना जाता है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। और यह जो है फ्रेंड्स यह इलाहाबाद के मिर्जापुर से होकर के गुजरती है। चलिए तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका कौन सा इसमें से? तो यहाँ पर देखिएगा ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि किम्बरले हीरा खनन केंद्र किस देश में स्थित है? तो देखिए किम्बरले जो है यह हीरे के लिए प्रसिद्ध है, हीरा खनन केंद्र है, याद रखेंगे, यह दक्षिण अफ्रीका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और इसी प्रकार से मैंने फ्रेंड्स आपको हिस्ट्री को भी अलग वीडियो में कवर कर। देखिए निम्न में से कौन सी विश्व की सबसे व्यस्ततम नहर? तो फ्रेंड्स यह जो हो जाएगा कील नहर हो जाएगा, ठीक है। कौन सी है? कील नहर जो है विश्व की सबसे व्यस्ततम नहर है, जर्मनी में है यह कील नहर, इसको ध्यान रखें, कहाँ पर? जर्मनी में। चलिए उसके बाद देखिए भारतीय मानक समय रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? भारतीय मानक समय रेखा जो है यह पूछा गया है कि कहाँ से नहीं गुजरती है, बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए इसका आंसर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि यह कहाँ से होकर के नहीं गुजरती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि सोकर झील जो वेटलैंड जो है आर्द्रभूमि जो है, इस तरह से आपने हिंदी में पढ़ा होगा, ठीक है।
लेकिन शुद्ध लिखा जाता है सोकर, अंग्रेजी में यहाँ पर लिखा गया है। यह जो है फ्रेंड्स यह भारत के किस क्षेत्र में है? तो फ्रेंड्स यह जो है लद्दाख में है। कहाँ पर है यह? लद्दाख में है और अत्यधिक खारे जल के वाष्पीकरण के कारण हाशिए पर यह पहुंच गया है और सफ़ेद नमक के प्रवाह के कारण इसे सोकर कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है सफ़ेद झील। सोकर का मतलब होता है सफ़ेद झील। नेक्स्ट प्रश्न हमारा है कि भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? सबसे उत्तरी बिंदु जो है यह कौन सा है बताइएगा, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो देखिए सबसे उत्तरी बिंदु जो है फ्रेंड्स यह आपका हो जाएगा इंदिरा। सबसे दक्षिणी अगर पूछेगा सबसे दक्षिणी बिंदु तो ये इंदिरा पॉइंट है, है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि नामदफा नेशनल पार्क किस राज्य में स्थित है? नामदफा जो है यह कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। वीडियो को बनाने में चार से पाँच घंटे का मैंने समय दिया हुआ है, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिएगा। ग्रीष्म ऋतु में होने वाली वर्षा को कहाँ पर आम्र वर्षा के नाम से जाना जाता है? तो आम्र वर्षा के नाम से जाना जाता है केरल में। देखिए ध्यान दीजिएगा, गर्मी के मौसम जैसे ही आता है प्री मानसून वर्षा सामान्य हो जाती है, विशेषकर केरल एवं कर्नाटक राज्य में, और ये वर्षा आमों को जल्दी पकने में मदद करती है, इसीलिए इन्हें आम्र वर्षा कहा जाता है। केरल हो जाएगा राइट आंसर इसका। भारत के किस राज्य में कटी बिहू महोत्सव का आयोजित किया जाता है? तो कटी बिहू जो है, जितने भी बिहू फेस्टिवल हैं यह असम में आयोजित किए जाते हैं, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भारत का सक्रिय ज्वालामुखी द्वीप कौन सा है? तो सक्रिय जो है बैरन द्वीप है। कौन सा? बैरन हो जाएगा। भारतीय वन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है बताइएगा। तो फ्रेंड्स यह जो है देहरादून में है, देहरादून में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि भारत में चाय उत्पादन में प्रथम स्थान किस राज्य का? अब ध्यान दीजिएगा, देखिए चाय के उत्पादन में पूरे विश्व में अगर बात करें हम तो भारत का स्थान जो है दूसरा है और उपभोक्ता के मामले में भारत पहले स्थान पर है, ठीक है। भारत विश्व में चाय का सबसे बड़ा उपभोक्ता एवं दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक कंट्री है। अगर हम राज्य में बात करें, राज्य में पूछा गया तो असम में सबसे ज़्यादा होता है चाय का उत्पादन, कॉफ़ी का कर्नाटक में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत आकार में है, तो भारत जो है विश्व में सातवां सबसे बड़ा देश है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में कौन से रामसर प्रस्ताव संधि से संबंधित है? तो देखिए राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा, आर्द्र भूमि का संरक्षण। रामसर कन्वेंशन आर्द्र भूमि के संरक्षण एवं आवश्यकता आधारित उपयोग हेतु एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। उसके बाद देखिए क्वाड में कौन से चार देश समाविष्ट किए गए हैं? हालांकि यह जो प्रश्न है Geography का नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने इंपॉर्टेंट है शामिल किया हुआ है। तो क्वाड में भारत है, अमेरिका है, उसके बाद जापान है और कौन सा कंट्री है, तो ऑस्ट्रेलिया है। तो यहाँ पर देखिए क्वाड में कौन कौन से देश हो जाएंगे, तो आपका हो जाएगा यहाँ पर यूएसए, जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वाड में, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे अगला प्रश्न है कि भारत में जल प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण अधिनियम किस वर्ष में पारित किया गया? ये प्रश्न अभी भी इंपॉर्टेंट है, इसको आपको विशेष रूप से इस प्रश्न को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, जो भी मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ ना थोड़ा सा उसको ध्यान से आप सुनिएगा। देखिए फ्रेंड्स, जल प्रदूषण की रोकथाम एवं नियंत्रण अधिनियम 1974 में जल प्रदूषण की रोकथाम एवं नियंत्रण एवं देश में जल की स्वास्थ्यकर्ता को बनाए रखने के लिए बहाल करने हेतु अधिनियमित किया गया था 1974 में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है कि दंडकारण्य का पठार किस राज्य में स्थित है? सिंपल सा क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ में है यह। उसके बाद देखिए हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक भारत को किस देश के साथ जोड़ता है? तो भारत और बांग्लादेश को यह जोड़ता है हल्दीबाड़ी चिल्हाटी रेल लिंक। उसके बाद देखिए आयरिश सागर कहाँ पर स्थित है? आयरिश सागर बताइएगा, आयरिश सागर जो है यह कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स, आयरिश सागर जो है यह कहाँ पर स्थित है? अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, देखिए आयरिश सागर के बारे में पूछा गया है तो ध्यान से सुनिएगा। आयरिश सागर जो है यह कहाँ पर है? तो यह अपनी दक्षिणी और उत्तरी सीमाओं पर अटलांटिक महासागर के साथ आयरलैंड और यूनाइटेड किंगडम के द्वीप राष्ट्रों के बीच स्थित है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा यहाँ पर? देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वो आपका हो जाएगा ब्रिटेन के पश्चिम में। Option number D correct answer हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न कर कि जेलेस्पला दर्रा जो है यह किस राज्य में स्थित है? तो जलेस्पला और नाथुला दर्रा, नाथुला भी याद रखेंगे और जलेस्पला दर्रा जो है सिक्किम में है। Option number A right answer हो जाएगा। उत्तराखंड में कौन कौन से दर्रे हैं? तो नीति दर्रा है, माना दर्रा है और लिपुलेख दर्रा है। हिमाचल प्रदेश में सिपकिला दर्रा, रोहतांग दर्रा और बारालाचा दर्रा है। अरुणाचल प्रदेश में बोमडिला दर्रा, दीफू दर्रा और यांगयाप दर्रा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि मुरलेन राष्ट्रीय पार्क जो है भारत के किस राज्य में स्थित है? तो मुरलेन राष्ट्रीय पार्क, यह पार्क भारत म्यांमार की सीमा के पास स्थित है मिजोरम में। तो मिजोरम इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिजोरम में दम्फा अभ्यारण्य भी है, इसको भी आप याद रखेंगे, आगे मिलेगा कि दम्फा अभ्यारण्य या दम्फा नेशनल पार्क यह कहाँ पर है, तो इसको भी ध्यान रखेंगे, मिजोरम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से किसे, निम्नलिखित में से किस वर्ष प्लूटो को उसकी पूर्व में ग्रह की पदस्थिति से पदोन्नत कर दिया गया? पहले प्लूटो ग्रह हुआ करता था, लेकिन ध्यान देने योग्य बात है कि अगस्त 2006 में प्लूटो को ग्रहों की श्रेणी से बाहर कर दिया गया। यह निर्णय चेक गणराज्य की राजधानी प्राग में हुई। चेक गणराज्य की राजधानी प्राग में हुई इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की एक महासभा में लिया गया था। 2006 इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी यूएसए की स्थानीय पवन है? देखिए इसमें से यूएसए की जो स्थानीय पवन है ये चीनुक हो जाएगा। चीनुक जो है एक प्रकार का शुष्क पवन है, ठीक है।
यहाँ पर देखिए फॉन जो है यह भी एक प्रकार का शुष्क पवन है, यह स्विट्जरलैंड में बहती है। हरमटन जो है यह शुष्क धूल भरी पवन है जो पश्चिमी सहारा क्षेत्र में उत्तर पूर्व की ओर बहती है। मिस्ट्रल जो है यह ठंडी पवन है और यह दक्षिणी फ्रांस में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा थर्मल पावर प्लांट बिहार में स्थित नहीं है? बिहार में स्थित नहीं पूछा गया है, जो कि यहाँ पर औरैया हो जाएगा, यह उत्तर प्रदेश में स्थित है। बाकी मुजफ्फरपुर में कांटी है, बरौनी है, कहलगांव है, ठीक है, ये बिहार में है। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा तापीय ऊर्जा संयंत्रों के संदर्भ में सुमेलित है? यहाँ पर एक तरफ तापीय ऊर्जा संयंत्र दिए गए हैं, दूसरी तरफ राज्य दिया गया है। तो देखिए कोरबा जो है पूछा गया कि सही सुमेलित है। कोरबा जो है यह उत्तर प्रदेश में नहीं है या छत्तीसगढ़ में है, तो गलत हो गया। रामागुंडम जो है यह तमिलनाडु में नहीं है, यह तेलंगाना में है। तालचेर जो है आंध्र प्रदेश में नहीं है, तालचेर उड़ीसा में है। कवास जो है यह गुजरात में है, यह बिल्कुल सुमेलित है। तो कौन सा सुमेलित है? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा कि बिहार के पर्यटन स्थलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही दिया गया है? ककोलत बिहार राज्य का एक प्रसिद्ध झरना है, सही है। ककोलत नवादा में है, ठीक है, ध्यान रखेंगे कहाँ पर, नवादा में है। भीम बांध बिहार के मुंगेर जिला में है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। बिहार का करंडा कुंड जल, करंडा कुंड भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित है, ये भी सही है, ठीक है, तो तीनों सही हो गया। उसके बाद देखिए वीरायतन एक जैन मंदिर एवं संग्रहालय है, ये भी सही है, यानी कि चारों के चारों जो हैं ये सही दिए गए हैं। तो देखिए ऑप्शन में एक दो तीन चार ऑप्शन नंबर डी में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जाग्रोस पर्वत कहाँ पर स्थित है? जाग्रोस जो है यह दक्षिण पश्चिम ईरान में है, ईरान राइट आंसर हो जाएगा। लिखित में से कौन सी नृत्य शैली केरल से संबंधित नहीं है? तो यहाँ पर देखिए भारतनाट्यम जो है ये तमिलनाडु का है, कथकली, कुड़ियट्टम, मोहिनीअट्टम ये केरल के हैं, तो option number A right answer हो जाएगा। अच्छा यक्षगान कहाँ का है? तो कर्नाटक का है, ठीक है। एक कथकली है, कथकली उत्तर भारत का हो जाएगा, सॉरी कथक है एक, कथकली तो ये मैंने बता दिया आपको केरल का है, एक कथक है सिर्फ कथक, ठीक है, ये उत्तर भारत का है कथक, क्लियर। कुचिपुड़ी कहाँ का है? तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी नदी जो है यह गोदावरी हो जाएगा। यह गोदावरी नदी जो है यह पश्चिमी घाट स्थित नासिक के पास त्रयंबकम पहाड़ी से निकलती है और बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। अगला प्रश्न है कि ऑस्ट्रेलिया की महान प्रवाल भित्ति ग्रेट बैरियर रीफ किस तट के समानांतर स्थित है? तो देखिए यह जो है ग्रेट बैरियर रीफ यह पूर्वी तट के समानांतर है और 1981 में 1981 में यूनेस्को के द्वारा इसे विश्व विरासत स्थल घोषित किया जा चुका है। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पर पूर्व।
अगला प्रश्न है कि नागार्जुन सागर परियोजना निम्नलिखित में से किस नदी पर है? तो यह कृष्णा पर है, ठीक है। जहाँ भी अर्जुन आ जाए समझिए उनका संबंध कृष्णा से है। चलिए, महाभारत आपने देखा भी है। निम्नलिखित में से कौन सी पृथ्वी की लगभग आयु को दर्शाता है? तो देखिए ये आपका हो जाएगा 4.54 बिलियन वर्ष, यानी कि 4 से 5 बिलियन वर्ष इसका राइट आंसर हो जाएगा, बिलियन वर्ष। अगला प्रश्न हमारा कि एशिया और उत्तरी अमेरिका को अलग करने वाली जल डमरू मध्य का नाम क्या है? तो यह जल डमरू मध्य जो है यह बेरिंग जल डमरू मध्य है, ठीक है। यह उत्तर में आर्कटिक महासागर एवं दक्षिण में प्रशांत महासागर को जोड़ती है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, जोड़ती है और ये अलग करती है किसको? तो यह बेरिंग जल डमरू एशिया और उत्तरी अमेरिका को। निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रृंखला नेपाल से संबंधित नहीं है? नेपाल से संबंधित नहीं है तो यहाँ पर देखिएगा आराकान योमा। आराकान योमा को जो है रखाइन पर्वतमाला भी कहा जाता है और यह म्यांमार की पर्वतमाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे कि हीराकुंड बांध जिस नदी पर स्थित है वह कौन सी है? तो हीराकुंड महानदी पर है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खमसिन निम्नलिखित में से किस देश की स्थानीय पवन है? स्थानीय पवन है खमसिन, तो खमसिन गर्म शुष्क एवं धूल भरी स्थानीय पवन है मिस्र की। कहाँ की? मिस्र की। तो मिस्र इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑलिव रिडले सागरीय कछुआ को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको जाना जाता है पैसिफिक रिडले सागरीय कछुआ, तो पैसिफिक हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न हमारा कि जयप्रकाश सेतु जो है, जयप्रकाश पुल, यह निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो यह जयप्रकाश सेतु जो है यह गंगा नदी पर है, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कि गुजरात के भुज में विनाशकारी भूकंप की उत्पत्ति किस वर्ष हुई थी? तो यह भूकंप आया था 2001 में, जनवरी का महीना था, 2001 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में पहली आर्थिक जनगणना कब की गई थी? पहली की गई थी 1977 में, दूसरी 1980 में, तीसरी 1990 में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि अरुण थ्री, अरुण थ्री जल परियोजना निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? अरुण थ्री जो है यह स्थित है नेपाल में और यह जल विद्युत परियोजना का निर्माण जो है अरुण नदी पर किया गया है भारत के सहयोग से, जो कि नेपाल में स्थित है। अगला प्रश्न हमारा कि ट्यूरिंग अवार्ड जो है किस क्षेत्र में से संबंधित है? ट्यूरिंग दिया जाता है कंप्यूटर के क्षेत्र में, कंप्यूटर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई के फील्ड में यह दिया जाता है Turing award. Option number C right answer हो जाएगा। जल राशि जो स्पेन एवं फ्रांस दोनों के साथ ही तटीय क्षेत्र बनाती है वह कौन सी है? तो यह जल राशि जो है, यह जल राशि जो है यह कौन सी जल राशि है, यह आपसे पूछा गया है। तो बिस्के की खाड़ी हो जाएगा, चलिए अगला प्रश्न है कि हिप्पोकैम्प किस ग्रह का चंद्रमा है? हिप्पोकैम्प जो है यह नेपच्यून यानी कि वरुण का है, तो Neptune option number B right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर भारत के जिस राज्य में स्थित है वह कौन सा है? ब्लू माउंटेन, तो ब्लू माउंटेन यह भारत के पूर्वोत्तर राज्य मिजोरम राज्य में म्यांमार की सीमा के निकट है, तो यह आपका हो जाएगा मिजोरम करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लू माउंटेन को एक और नाम से जाना जाता है फांगपुई, यहाँ मैं लिख देता हूँ फांगपुई, ठीक है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि सियाचिन हिमनद स्थित है। सियाचिन हिमनद जो है यह काराकोरम श्रेणी में है, option number A right answer इसका हो जाएगा। उसके बाद देखिए वेरीनाग निम्नलिखित में से किस भारतीय नदी का उद्गम स्थल है? वेरीनाग यह आपका झेलम का है, झेलम यह जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में है, ठीक है, वेरीनाग वहीं से उद्गम होती है। उसके बाद देखिएगा राष्ट्रीय उद्यान जो भारत एवं नेपाल की सीमा पर स्थित है, गंडक नदी के तट पर स्थित है, वह कौन सा है? भारत नेपाल की सीमा पर है, यह आपका वाल्मीकि नेशनल पार्क हो जाएगा। बिहार का एकमात्र नेशनल पार्क है जो कि बिहार के पश्चिम चंपारण जिला में है। अगला प्रश्न हमारा कि रंगनाथिट्टू पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? रंगनाथिट्टू जो है ये कर्नाटक में है। उसके बाद देखिए सत्रिया लोक नृत्य जो है यह शास्त्रीय नृत्य है, यह कहाँ की शैली है? सत्रिया जो है यह असम की है, ठीक है। बिहू भी असम का है, इसको भी ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिएगा निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार करके सही उत्तर का चयन कीजिए। कथन दिया गया है और तर्क दिया गया है। हिमालय से निकलने वाली नदियां बारहमासी नदियां हैं, सही है। हिमालयी नदियों का उद्गम स्रोत हिमालय में स्थित है, बिल्कुल सही है। तो ये बारहमासी होती हैं और ये चूंकि हिमालय पर ग्लेशियर जो है धीरे धीरे पिघलता है और इसीलिए नदियाँ बारहमासी होती हैं। तो कथन भी सही है और रीज़न इसकी सही पुष्टि करता है क्योंकि इनका स्रोत जो है उद्गम का वो हिमालय में है। तो ए और आर दोनों सही है और आर ए की पुष्टि करता है। उसके बाद देखिए निम्बो बाजगो नामक बांध निम्नलिखित में से कौन सी नदी पर स्थित है? निम्बो बाजगो जो है यह किस नदी पर स्थित है? तो फ्रेंड्स निम्बो बाजगो जो है याद रखना है आपको, यह लद्दाख में सिंधु नदी पर है। उसके बाद देखिए ओजोन छिद्र से क्या तात्पर्य है? अच्छा ओजोन छेद, ओजोन छिद्र के लिए रिस्पॉन्सिबल कौन सा गैस है? तो यह सी एफ सी है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। समताप मंडल में ओजोन परत की मोटाई कम होना, ऑप्शन नंबर इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए मिलान करना है, एक तरफ बाघ आरक्षित क्षेत्र है, दूसरी तरफ राज्य। इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है, पेरियार केरल में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है और बांदीपुर कर्नाटक में है। क्लियर है? अब इसको आप लोग मिला लीजिएगा, ठीक है। मेरे ख्याल से option number C right answer हो जाएगा इसका। एक बार चेक कर लीजिए, चार तीन दो और एक, चार तीन दो और एक, बिल्कुल सही है। चलिए उसके बाद देखिए केसर का मुख्य उत्पादक राज्य, अब यहाँ राज्य या केंद्र शासित प्रदेश भी जोड़ लीजिए, एक राज्य बना लीजिए और यहाँ केंद्र शासित प्रदेश भी आप लिख लीजिए प्रश्न में, तो ये आपका जम्मू कश्मीर है। उसके बाद देखिए महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो फ्रेंड्स यह जो पोर्ट ब्लेयर के समीप स्थित है, तो अंडमान निकोबार में पोर्ट ब्लेयर हो जाएगा। उसके बाद देखिए भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर के नहीं गुजरती है? भूमध्य रेखा जो है इसमें से आपका मैक्सिको से होकर के नहीं गुजरती है, बाकी ब्राजील, इंडोनेशिया और कीनिया से होकर के गुजरती है, मैक्सिको से नहीं गुजरती है। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई ट्यूबवेल द्वारा की जाती है? तो सर्वाधिक ट्यूबवेल के द्वारा होता है कहाँ पर? तो फ्रेंड्स उत्तर प्रदेश में होता है, और नहर से भी उत्तर प्रदेश में ही सर्वाधिक सिंचाई होती है। सरक्रीक विवाद किन दो राज्यों के मध्य है? सरक्रीक जो है यह गुजरात में है और यह भारत और पाकिस्तान के बीच का विवाद है। नांगल किसके लिए फेमस है? नांगल जो है यह फर्टिलाइजर के लिए, उर्वरक के लिए प्रसिद्ध है नांगल। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में लिंगानुपात सर्वाधिक रहा? सर्वाधिक लिंगानुपात इन ऑप्शन में से आपको बताना है। सर्वाधिक लिंगानुपात इनमें से जो रहा है यह आपका तमिलनाडु का रहा है। उसके बाद देखिएगा कि लूसी दुनिया की सबसे बड़ा ज्वालामुखी विस्फोट किसमें है, किस देश में है? लूसी। उसके बाद माउंट सिनाबोंग, यहाँ मैं लिखता हूँ माउंट सिनाबोंग और माउंट मेरापी, माउंट मेरापी, ये तीन नाम आप याद रखेंगे इंडोनेशिया में है। लूसी, सिनाबंग और मेरापी ये इंडोनेशिया में है। चलिए अगला प्रश्न हमारा कि ब्रह्मपुत्र नदी अपने स्रोत से लेकर के डेल्टा तक गुजरती है। तो ब्रह्मपुत्र जो है यह तिब्बत जो कि चीन में पड़ता है, उसके बाद भारत और बांग्लादेश से होते हुए ये जाकर बंगाल की खाड़ी में गिर जाती हैं, तो ये आपका चीन हो जाएगा। ठीक है, चीन, भारत और बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा देश भारत की सीमा से नहीं लगता है? भारत की स्थलीय सीमा सात देशों से लगती है। सबसे ज़्यादा शेयर करता है बांग्लादेश के साथ लैंड बाउंड्री और सबसे कम अफगानिस्तान के साथ। ताइवान नहीं होगा इसमें से, ठीक है। उसके बाद देखिए भारत में निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र विविधता का तप्त स्थल यानी कि हॉट स्पॉट है? तो इसमें से आपका कौन सा पश्चिमी घाट हो जाएगा, जैव विविधता का यह सबसे प्रमुख हॉट स्पॉट है। उसके बाद देखिए गर्म रेगिस्तान में तथा उनके चारों ओर पवन धूल से बनने वाले मृदा को क्या कहते हैं? तो देखिए ये मृदा लोएस मिट्टी कहलाती है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि निम्नलिखित में से यूनेस्को की इंटेंजिबल या इंटेंजिबल बना लीजिए, इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज में क्या शामिल नहीं है? तो इसमें से जो है शामिल नहीं है आपका बिहू शामिल नहीं है, बाकी योगा, संकीर्तन और रमन शामिल है। विश्व का सबसे बड़ा मंदिर कहाँ पर है? तो ये अंकोर वाट में, सॉरी कंबोडिया में है अंकोर वाट का मंदिर, जो कि भगवान विष्णु को समर्पित है और यह मंदिर सूर्यवर्मा द्वितीय के द्वारा बनवाया गया था। इसका निर्माण करवाया था सूर्यवर्मा द्वितीय ने, ठीक है।
चलिए, तो ये कंबोडिया हो जाएगा। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? देखिए, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है यह ओजोन परत के संरक्षण हेतु सितंबर उन्नीस सौ सतासी में 1987 में हस्ताक्षरित किया गया एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है, जिसके तहत सीएफसी एवं अन्य ओजोन क्षयकारी पदार्थों के उत्पादन पर जो है चरणबद्ध रूप से बंद करने का निर्णय लिया गया था और यह प्रभावी हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ नवासी से और यह हस्ताक्षरित हुआ था उन्नीस सौ सतासी में। दोनों को ध्यान रखेंगे तो ओजोन परत संरक्षण हो जाएगा। उसके बाद देखिए, जापान के योकोहामा शहर में वर्ष 1994 में संयुक्त राष्ट्र सदस्य देशों का एक सम्मेलन जिस संदर्भ में किया गया था वह कौन सा है? तो देखिए, जापान के योकोहामा में प्राकृतिक आपदाओं का पहला विश्व सम्मेलन 23 से 27 मई उन्नीस सौ चौरानवे तक जापान के योकोहामा में आयोजित किया गया था। तो ये आपका हो जाएगा प्राकृतिक आपदा नियंत्रण, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा, भारतवर्ष का नून माटी या कहीं कहीं नूनमती भी इसे लिखा मिलेगा आपको, ऐसे नूनमती, नूनमती, ठीक है। ये किस राज्य में है तेल सौदा कारखाना? तो नूनमती जो है असम में है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला राज्य न्यूनतम अरुणाचल प्रदेश है, अधिकतम बिहार है। भारत के किस राज्य में शिशु मृत्यु दर सबसे कम है? तो सबसे कम जो है यह केरल में है। अगला प्रश्न है, क्योटो प्रोटोकॉल का उद्देश्य निम्न में से किसकी मात्रा कम करना है? बता देखिए, क्योटो प्रोटोकॉल जो है इस पर जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन के तहत यह एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जो कि ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी लाने से जुड़ी हुई है, ठीक है। क्योटो जापान में उन्नीस सौ संतानवे पर इस पर हस्ताक्षर किया गया था उन्नीस सौ संतानवे में, और यह प्रभावी हुआ 2005 से। ग्रीन हाउस गैस हो जाएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सौरमंडल का वैक्यूम क्लीनर की भांति कार्य करता है? तो फ्रेंड्स यह करता है बृहस्पति ग्रह। भारत में वन नीति 1952 का संशोधन कब किया गया? यह संशोधन 1988 में किया गया। अगला प्रश्न हमारा कि भारत का दक्षिणतम बिंदु, देखिए दक्षिणतम बिंदु अब पूछा गया है, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है, तो दक्षिणतम बिंदु जो है यह आप कमेंट करके बताइए, मैं आपको बता दिया हूँ, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि लोनावाला जल विद्युत संयंत्र कहाँ पर है? लोनावाला महाराष्ट्र में है। नामदफा बाघ अभ्यारण्य, नामदफा जो है ये कहाँ पर है? नामदफा जो है यह अरुणाचल प्रदेश में है, ठीक है। चलिए दक्षिणी भारत की सर्वोच्च चोटी तो यह अन्नाईमुडी है जो कि अन्नामलाई पर्वत पर स्थित है। कलोल विद्युत परियोजना जो है कहाँ पर है? तो कलोल जो है यह कहाँ पर है? कलोल गुजरात में है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिएगा कि देश के किस राज्य में नहर सिंचित क्षेत्र सर्वाधिक है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। उसके बाद है कि भारत के सुदूर पूर्व में जो देश सर्वाधिक लंबी सीमा बनाता है वह कौन सा है? तो यह देश जो है यह म्यांमार है। म्यांमार टोटल चार भारतीय राज्यों के साथ जुड़ा हुआ है, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर से।
उसके बाद देखिए सिंधु नदी की लंबाई लगभग उतनी है जितनी कि ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई कितनी है या, तो ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई 2900 किलोमीटर है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। स्लेट रूपांतरित रूप है, तो स्लेट जो है यह शैल का रूपांतरित रूप है। पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, तो पृथ्वी 23 घंटे 56 मिनट और 4 सेकंड में, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखिए ग्रह जो सूर्य की परिक्रमा करने में 88 दिन लगाता है वह कौन सा है? तो यह बुध ग्रह है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि उस शहर का देशांतर क्या है जहाँ का स्थानीय समय 6 बजे शाम है, जबकि ग्रीनविच औसत समय 4 बजे शाम है, तो यह आपका 30 डिग्री पूर्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए गारो जनजाति मुख्यतः मुख्यतः पूछा गया, तो गारो मेघालय की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्म पानी का स्रोत कहाँ पर है? तो राजगीर हो जाएगा इसका राइट आंसर। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा मध्य प्रदेश का नेपा नगर में है, तो मध्य प्रदेश के नेपा नगर में न्यूज़ प्रिंट फैक्ट्री है, option number B right answer हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि भारत में कुल सिल्क का लगभग 50% उत्पादन करने वाला राज्य, तो यह राज्य जो है यह कौन सा राज्य है? तो यह कर्नाटक राज्य है, ठीक है। उसके बाद देखिए मॉर्निंग स्टार, इवनिंग स्टार, ये सब के नाम से किसको जाना जाता है? तो शुक्र ग्रह को। पृथ्वी की जुड़वा बहन, पृथ्वी की भगनी, इन सब के नाम से जाना जाता है। शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है, इसको भी ध्यान रखिएगा आप। बुध और शुक्र दोनों ग्रह के पास। न्यूजीलैंड का कौन सा पक्षी विलुप्त है? तो न्यूजीलैंड का मोआ पक्षी है। कीवी भी न्यूजीलैंड में ही पाया जाता है, यहाँ विलुप्त पूछा गया तो मोआ हो जाएगा। डोडो जो है यह मॉरिशस का पक्षी है जो विलुप्त के कगार पर है। उसके बाद देखिएगा क्योटो प्रोटोकॉल निम्न में से किसके साथ जुड़ा हुआ? अभी मैंने आपको बताया क्योटो प्रोटोकॉल जुड़ा हुआ है ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी लाने से। इस पर साइन हुआ था 1997 में और प्रभावी हुआ था 2005 से, तो ग्रीन हाउस हो जाएगा। ओजोन परत को सीएफसी से बचाने के लिए बनाई गई अंतर्राष्ट्रीय संधि, तो यह मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, ऑलरेडी इसको डिस्कस करा दिया है मैंने आपको। मूसी और भीम नदी जो है यह किसकी सहायक नदियां हैं? तो फ्रेंड्स यह नदी जो है यह कृष्णा की सहायक नदी है। ओडिशा की बादाम पहाड़ जो है इसकी खदानें खनन के लिए प्रसिद्ध हैं। तो फ्रेंड्स यह हेमेटाइट के, जो कि एक लौह अयस्क का हेमेटाइट, इसी के जो है लिए फेम, फेमस है। सुंदरी पेड़ प्रसिद्ध प्रजाति कहाँ पाई जाती है? सुंदरी पेड़ों की प्रसिद्ध प्रजाति। सुंदरी पेड़ जो है यह मैनग्रोव वनस्पति है जो कि आपका सुंदरबन डेल्टा है वहीं पर पाई जाती है। तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? मैनग्रोव हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा ओरियन तारामंडल का दूसरा नाम, तो इसका हंटर दूसरा नाम है, ओरियन तारामंडल का हंटर हो जाएगा। लुसाई बोली जो है यह भारत के किस राज्य में बोली जाती है? लुसाई बोली जाती है मिजोरम में। उसके बाद देखिए रियो शिखर सम्मेलन किसके साथ जुड़ा हुआ है? पृथ्वी सम्मेलन आपको याद आ गया, आ गया होगा, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, जो कि जैव विविधता पर कन्वेंशन था।
बक्सा टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? तो बक्सा जो है यह किस राज्य में है? तो यह पश्चिम बंगाल में है। झारखंड देश का कौन सा राज्य बना था? झारखंड जो है यहाँ पर देखिए 15 नवंबर सन 2000 को भारत का यह 28वां राज्य बना था, 28वां हो जाएगा। उसके बाद देखिए नेताजी सुभाष चंद्र बोस राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ पर है? तो यह जो है लुधियाना में है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि श्वेत क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो दुग्ध उत्पादन से है। डॉक्टर वर्गीस कुरियन को भारत में श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। सतलज, चिनाब, रावी नदी किसकी सहायक नदियां हैं? तो यह सिंधु की सहायक नदी है। स्वेज नौ परिवहन नहर जो है भूमध्य सागर को किसके साथ जोड़ती है? तो भूमध्य सागर को जोड़ती है लाल सागर से। उसके बाद देखिएगा आखिरी क्वेश्चन है, इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए, जूट के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला?